Hi friends, myself Dr Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है Arum dracontium। मैं आपको बताऊंगी कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है और क्लिनिकली आप कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं, साथ ही साथ इसका डोज़ कि आपको कौन से डोज़ में इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Arum dracontium एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसका कॉमन नेम है ग्रीन ड्रैगन। अब मैं आपको इसका स्फेयर ऑफ एक्शन बता देती हूँ कि आखिर बॉडी के कौन-कौन से ऑर्गन्स में और कौन से पार्ट्स में ये मेडिसिन इफेक्टिवली वर्क करती है। तो सबसे पहले ये थ्रॉट से रिलेटेड कंप्लेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। अगर आपको गले से रिलेटेड कोई भी बीमारी होती है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लंग्स से रिलेटेड कोई भी आपको बीमारी होती है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Arum dracontium medicine ज़्यादातर सीवियर कोल्ड या फिर कफ जैसी कंडीशन में यूज़ की जाती है। स्पेशली अगर आपको सर्दियों के मौसम में ये बीमारियां होती है, जैसे कि आपकी नाक बंद हो जाना या फिर आपको ज़्यादा खराश होना, आपको खांसी ज़्यादा आती है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Arum dracontium medicine को आप फेरेंजाइटिस जैसी कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सॉर थ्रॉट जैसी कंडीशन है तब भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको गले में खराश या फिर गले में किसी भी तरीके की इरिटेशन होती है, स्पेशली आपको ठंड लग जाने के बाद या फिर कोई इन्फेक्शन के बाद आपको इरिटेशन होती है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको खाते टाइम या फिर कुछ भी पीते टाइम गले में इरिटेशन होती है और दर्द होता है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि फेरेंजाइटिस होने का रीज़न है किसी भी तरीके का वायरल इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अगर आपको फ्लू या फिर कोल्ड जैसी कंडीशन है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Arum dracontium उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जिनको पानी निगलते टाइम प्रॉब्लम हो, जिन्हें जब वो पानी पीते हैं तो गले में बहुत ज़्यादा पेन होता है, खराश फील होती है और उन्हें सफोकेशन जैसा फील होने लग जाता है, उन्हें चेस्ट में टाइटनेस फील होती है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा किसी भी तरीके का बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर उनको थ्रॉट में हुआ है तो वो लोग भी इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको फीवर हुआ है, रनी नोज़ की कंप्लेन है, कफिंग हो रही है, इसके साथ ही साथ आपको बॉडी में पेन होता है, मसल्स में पेन हो रहा है, जॉइंट में पेन होता है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Arum dracontium medicine का यूज़ आप लैरिंजाइटिस जैसी कंडीशन में भी कर सकते हैं। अगर आपको वॉइस बॉक्स में, जिसे हम लोग लैरिंग्स कहते हैं, अगर वहाँ पे किसी भी तरीके का आपको इन्फ्लामेशन हुआ है या फिर आपको इरिटेशन हुआ है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके का इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन वायरल भी हो सकता है, बैक्टीरियल भी हो सकता है, उसके बाद अगर आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम होती है, आपको खाना निगलने में प्रॉब्लम हो रही है, आपको बोलने में तकलीफ़ होती है, आपको हॉर्सनेस ऑफ वॉइस की कंप्लेन है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लैरिंजाइटिस होने के कई सारे कॉजेज़ हो सकते हैं, जैसे कि किसी भी तरीके का इन्फेक्शन, इन्फेक्शन वायरल भी हो सकता है, बैक्टीरियल भी हो सकता है। इसके अलावा बहुत सारे लोग हैं जो स्मोकिंग करते हैं या फिर एक्सेसिव अल्कोहल का यूज़ करते हैं, तो ऐसे लोगों को भी लैरिंजाइटिस हो सकता है और वो लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Arum dracontium medicine का यूज़ आप एस्थमा जैसी कंडीशन में भी कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन को सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, उन्हें सफोकेशन फील होता है, उनके जो एयरवेज़ है वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाती है, अगर उनके एयरवेज़ में बहुत ज़्यादा म्यूकस का फॉर्मेशन होता है जिसके वजह से उन्हें सांस लेने में तकलीफ़ होती है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इस मेडिसिन को आप कान से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा कानों में पेन होता है, पेन होने का मेन रीज़न हो सकता है ज़्यादा ठंड लगना। अगर किसी पर्सन को विंटर सीज़न में ये प्रॉब्लम होती है तो वो इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। कई बार ऐसा देखा जाता है कि नाक या फिर गले की तकलीफ़ के वजह से भी पर्सन को कानों में तकलीफ़ हो सकती है, कोई इन्फेक्शन हो सकता है। तो अगर कोई भी इन्फेक्शन नोज़ या फिर थ्रोट से एयर की तरफ माइग्रेट हो रहा है तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। और अब मेडिसिन का यूज़ आप एक्सेसिव कफिंग जैसी कंडीशन में भी कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी रीज़न के वजह से ज़्यादा कफिंग होती है, अगर आपको कोई इन्फेक्शन हुआ है या फिर सर्दियों में बहुत ज़्यादा कफिंग की कंप्लेन है, कोई भी डिजीज़ हो जैसे कि एस्थमा या फिर टीबी जैसी कंप्लेन हो, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको इसका डोज़ बता देती हूँ कि आपको कौन से डोज़ में इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। तो आप इस मेडिसिन को थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को थर्टी पोटेंसी में यूज़ करते हैं तो आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में तीन बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को लेना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था Arum dracontium. मैंने आपको बताया कि आखिर आप कौन-कौन से क्लिनिकल कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज़ में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.